जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है शास्त्रीय भाषा। दोस्तों, आज हम जानेंगे शास्त्रीय भाषा के बारे में कि शास्त्रीय भाषा से आपके एग्जाम में क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं। और मेरे प्यारे दोस्तों, लास्ट में हम ऑब्जेक्टिव भी करेंगे ताकि आपकी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कंप्लीट हो सके। तो देखो दोस्तों, शास्त्रीय भाषा जो है ये छह शास्त्रीय भाषा है। कितने शास्त्रीय भाषा है? छह। तो पहला है तमिल, दूसरा है संस्कृत, तीसरा तेलुगु, चौथा कन्नड़, पांचवा मलयालम और छठा जो है ये उड़िया है। तमिल को शास्त्रीय भाषा में कब शामिल किया गया? 2004 में। संस्कृत को कब शामिल किया गया? 2005 में। तेलुगु को कब शामिल किया गया? 2008 में। कन्नड़ को भी 2008 में ही शामिल किया गया। मलयालम को 2013 में और उड़िया को 2014 में शास्त्रीय भाषा में शामिल किया गया है। मेरे प्यारे दोस्तों देखो, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 3 अक्टूबर 2024 को कब? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा 3 अक्टूबर 2024 को पांच नए शास्त्रीय भाषा मराठी, पाली, प्राकृत, असमिया और बंगाली का दर्जा देने की मंजूरी दे दी है। यानी कि दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 3 अक्टूबर 2024 को पांच और नए शास्त्रीय भाषा को जोड़ने को मंजूरी दे दी है। और वो पांच नए शास्त्रीय भाषा कौन-कौन से हैं? तो मराठी है, पाली है, संस्कृत है, असमिया है और बंगाली है। इसी के साथ दोस्तों शास्त्रीय भाषाओं की कुल संख्या जो हो जाएगी वो 11 हो जाएगी। पहले कितने थे? 6, अब पांच नए जोड़े जाएंगे तो इसी के साथ शास्त्रीय भाषा की संख्या कितनी हो जाएगी? तो 11 हो जाएगी। यहां से एक और प्रश्न मन में आता है कि कौन से भाषा को शास्त्रीय भाषा में शामिल कर सकते हैं, कौन से भाषा को शास्त्रीय भाषा में शामिल कर सकते हैं? तो देखो दोस्तों, वैसे भाषा को हम शास्त्रीय भाषा में शामिल कर सकते हैं जिस भाषा का इतिहास कम से कम 1000 से 1500 वर्ष पुराना हो। और दोस्तों जब वह भाषा 1000 से 1500 वर्ष पुरानी रहेगी तो इसकी प्राचीन उत्पत्ति को दर्शाएगी उस भाषा की। और भाषा ने भारत की बौद्धिक विरासत को संरक्षित करने और प्रसारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई होगी। और तीसरा कंडीशन ये है कि प्राचीन साहित्य का विशाल भंडार होना चाहिए दोस्तों। साहित्य दोस्तों, प्राचीन साहित्य जो है वह उस भाषा में रचित होनी चाहिए जो ज्ञान प्रणालियों में महत्वपूर्ण योगदान को दर्शाता हो। वैसे भाषाओं को हम शास्त्रीय भाषा की सूची में शामिल करते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले किस भाषा को शामिल किया गया? तमिल को, उसके बाद संस्कृत को, उसके बाद तेलुगु को, उसके बाद कन्नड़ को, फिर मलयालम को, फिर उड़िया को।
और अब 3 अक्टूबर 2024 को पाँच नए शास्त्रीय भाषा को शामिल करने की मंजूरी केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दे दी है। इसी के साथ शास्त्रीय भाषा की कुल संख्या अब ग्यारह हो जाएगी। और वह पाँच भाषा कौन कौन है? तो मराठी है, पाली है, प्राकृत है, असमिया है और बंगाली। दोस्तों, ये सब भाषा को शास्त्रीय भाषा में शामिल किया जाएगा। अब देखो दोस्तों, हम ऑब्जेक्टिव कर लेते हैं। तो दोस्तों, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में विश्व की सबसे पुरानी और प्राचीन शास्त्रीय भाषा कौन सी है? तो विश्व की सबसे पुरानी जो भाषा है वो है संस्कृत। दोस्तों, कौन है? संस्कृत। तो विश्व की सबसे पुरानी और प्राचीन शास्त्रीय भाषा कौन सी है? तो संस्कृत है मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। देखो दोस्तों, विश्व की पहली ज्ञात पुस्तक ऋग्वेद की रचना संस्कृत में ही हुई है और संस्कृत भारतीय संविधान के आठवीं सूची में भी जोड़ा गया है। आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का वर्णन किया गया है। अच्छा मेरे प्यारे लाल एवं लालियो, राजभाषा का वर्णन भारतीय संविधान के किस भाग में किया गया है, ये जरा सा आप बता दो कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में कौन सी भाषा को सर्वप्रथम शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था? तो दोस्तों, तमिल को सर्वप्रथम शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था और 28 अक्टूबर 2004 को तमिल को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था। दोस्तों, अगला प्रश्न है, तेलुगु को 31 अक्टूबर 2008 को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था। यह किस राज्य की प्रमुख भाषा है? तो यह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की प्रमुख भाषा है। इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। दोस्तों, जरा सा आप आंध्र प्रदेश के एक नेशनल पार्क का नाम कमेंट में बता दो। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस शास्त्रीय भाषा को कैनारिस के नाम से जानते थे? दोस्तों, किस शास्त्रीय भाषा को कैनारिस के नाम से जानते थे? तो कन्नड़ को दोस्तों, किसे? कन्नड़ को जानते हैं कैनारिस के नाम से मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। अगला प्रश्न है, मलयालम को किस राज्य का आधिकारिक भाषा का दर्जा प्राप्त है? मलयालम को दोस्तों किस राज्य का आधिकारिक भाषा का दर्जा प्राप्त है? तो मलयालम को केरल का दोस्तों, मलयालम को केरल राज्य का आधिकारिक भाषा का दर्जा प्राप्त है मेरे प्यारे दोस्तों। फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूं कि मलयालम को दोस्तों, किस भाषा को? मलयालम को किस राज्य का, किस राज्य का आधिकारिक भाषा का दर्जा प्राप्त है? तो क्या बोलोगे दोस्तों आप कि मलयालम जो है इसको दिया गया है केरल का, केरल का और पौंडीचेरी का आधिकारिक भाषा का दर्जा मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। देखो पौंडीचेरी का माहे जिला है, वहां पर मलयालम ही बोली जाती है दोस्तों। और केरल का दोस्तों आधिकारिक भाषा कौन सा है? तो मलयालम है। अब केरल, तो देखो केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनरई विजयन। केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। और केरल में राज्यसभा सीट नौ है और लोकसभा सीट बीस है दोस्तों।
देखो, पैराम्बिकुलम राष्ट्रीय उद्यान, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान, साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान, अन्नामुदी सोला राष्ट्रीय उद्यान, अरलम वन्य जीव अभ्यारण्य, इडुक्की वन्य जीव अभ्यारण्य, मालाबार वन्य जीव अभ्यारण्य केरल में है। इडुक्की परियोजना पेरियार नदी पर केरल में है। वेम्बानाड झील और अष्टमुदी झील केरल में है। भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान कोझिकोड में है। केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान कासरगोड में है। पंपा सिंचाई परियोजना पंपा नदी पर केरल में है। केरल को बोलते हैं मसालों का शहर और केरल का त्योहार है ओनम। अरब सागर की रानी और पूर्व का वेनिस के नाम से जानते हैं कोच्चिन को मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। तो दोस्तों जरा आप बता दो कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने, मंत्रिमंडल की कैबिनेट ने कितने नए भाषा को दोस्तों शास्त्रीय भाषा के दर्जा को मंजूरी दी है और वो भाषा कौन कौन सी है, इसका जवाब दे दो आप कमेंट बॉक्स में। ये था हमारा आज का टॉपिक दोस्तों, शास्त्रीय भाषा। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच दोस्तों।